जय हिंद छात्रों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। और छात्रों, मैं बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहता हूं उन छात्रों को जो निरंतर इस सेशन को देख रहे हैं और Smart Study वे पे अपना आकलन करते हुए प्रश्नों का उत्तर जो लास्ट में पूछा जाता है उसका उत्तर वह दे रहे हैं। बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं, बहुत बहुत उत्साहवर्धन करता हूं उनका कि वो निरंतर जो है अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखें। और साथ ही छात्रों, मैं हमेशा आप लोगों के लिए एक सुविचार लेके आता हूं जो कि कुछ इस प्रकार से हैं, इनको तो पहचानने वाली बात ही नहीं है। चंद्रशेखर आज़ाद साहब हैं ये, ठीक है। भारत में अगर किसी को संबोधित किया जाता है आज़ाद नाम से तो वह है आपके चंद्रशेखर आज़ाद साहब, ठीक है। तो यहाँ इनकी पंक्ति कुछ इस प्रकार से है, देख सकते हैं आप। दूसरे आपसे बेहतर कर रहे हैं, दूसरे आपसे बेहतर कर रहे हैं यह नहीं देखना चाहिए, दूसरे आपसे बेहतर कर रहे हैं ये कभी नहीं देखना चाह रहे, कभी नहीं देखना चाहिए, ठीक है। हर दिन अपने रिकॉर्ड को तोड़िए। क्या कह रहे हैं वो, हर दिन अपने रिकॉर्ड को तोड़िए। कल अगर आप पांच वर्ड याद किए हैं तो आज उस पांच वर्ड का सात वर्ड याद करिए, ठीक है। अब एकदम से ये नहीं है कि पचास वर्ड याद कर लिए, नहीं। कल अगर पांच वर्ड याद हुए हैं, प-, पांच चीज़ें याद हुई हैं तो आज याद रखिए, आज उसमें आपको क्या करना है, उसमें थोड़ा सा अपना मनोबल बढ़ाना है और जो है उसको ज़्यादा करने की कोशिश करना है, अपना रिकॉर्ड तोड़ने का कोशिश करना है, ओके। देन उसके बाद बोलते हैं क्योंकि सफलता की लड़ाई आपसे खुद से है। याद रखिएगा, सफलता की लड़ाई आपसे खुद से है। कभी किसी का देख के, कभी किसी का मतलब वो क्या पढ़ रहा है या क्या पढ़ रही है, ये सब सारे अवहेलनाओं से हटो और बिल्कुल जो है अपने आप से लड़ते हुए अपने लक्ष्य की प्राप्ति करो। अपना एडमिनिस्ट्रेटिव प-, सर्विस जो प्राप्त करने का जो लक्ष्य है आपका, उसमें पूर्णतः जो है समर्पित हो जाओ, ठीक है। आशा करता हूँ इतनी बातें आपको समझ में आई होंगी। हमारा विषय चल रहा है भारतीय इतिहास। भारतीय इतिहास को मैं बार-बार बताता हूँ, तीन भागों में विभक्त कर दिया गया है, तीन खंडों में विभक्त कर दिया गया है पारंपरिक रूप से। वो कुछ इस प्रकार से है: प्राचीन भारत का इतिहास, मध्यकालीन भारत का इतिहास और आपका आधुनिक भारत का इतिहास। तो प्राचीन भारत का इतिहास चल रहा है जिसका Topic wise प्रश्न सत्र जो है यहाँ कंटिन्यू हो रहा है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, आइए यहाँ देख रहे हैं हम, मैं आपको बताया कि भारत का इतिहास हमारा विषय है, प्राचीन भाग कवर कर रहे हैं, indus valley civilization, सिन्धु घाटी सभ्यता का पार्ट वन पिछला अभी हुआ है और ये है जो आपका पार्ट टू यहाँ दिखाई दे रहा है आपको, पार्ट टू भाग वन है ये किसका, सिन्धु घाटी सभ्यता का। तो जो छात्र इसको पहली बार देख रहा होगा तो वो जो है जाके पहले indus valley civilization का पार्ट वन देखे, जिससे कि उसको सारी डिटेल्स अच्छे से समझ में आ जाए। पहले डिटेलिंग है, देन क्वेश्चंस है, फिर उसके बाद जो है इस सत्र में क्वेश्चन थोड़े एडवांस हो गए हैं। एडवांस होने का तात्पर्य यह है परीक्षा के दृष्टिकोण से प्रश्न कैसा पूछा जा रहा है और आपका कैसा पूछा जा सकता है, इन सब सारे तथ्यों को लेते हुए ये सत्र चल रहा है। तो Smart Study वे पे बिल्कुल इसे याद रखिए, ओके। आगे बढ़ते हैं, आइए तो जो पहली बार देख रहा है वो छात्र ज़रूर जो है पहले पार्ट वन देख ले, ताकि उसका जो आपका बेस है वो अच्छी तरह से तैयार हो जाए। देन उसके बाद से ये पार्ट टू में आए। और जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार देख रहा है, तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच पाए। आइए स्टार्ट करते हैं indus valley civilization. जैसा कि मैंने बताया था, सिन्धु घाटी सभ्यता एक त्रिभुजाकार क्षेत्र में फैली हुई है, ठीक है। इस प्रकार से आलमगीरपुर भी ले लेंगे इसमें, है ना। और आपका 12 से 13 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में ये फैली हुई है, ठीक। सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में 1921 में दयाराम साहनी द्वारा सबसे पहले हड़प्पा की खोज की, की गई रावी नदी के किनारे, ठीक है। इसकी समकालीन सभ्यता रही है मिस्र की सब, सॉरी आपका मेसोपोटामिया की सभ्यता, मिस्र की सभ्यता, ये इसकी समकालीन सभ्यता रही है। चीन की सभ्यता इसकी समकालीन सभ्यता रही है। जब इससे कैसे पता चलता है कि ये समकालीन सभ्यता रही है कि इससे व्यापार के साक्ष्य प्राप्त होते हैं, इसलिए जो है आपका ये समकालीन सभ्यता रही है, ठीक है। और डिटेल्स देखें, हमने बहुत सारे स्थल देखे जो कि कुछ इस प्रकार से है, तो हमें ये सारी चीज़ें याद रखनी है। यहाँ देखिए आपका ये प्रमुख स्थल है जिसे हमें याद रखना है सिन्धु घाटी सभ्यता का। राज्यवत राज्य, कौन से राज्य में कौन सा स्थल है, इससे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो बिल्कुल सारा चीज मैप अकॉर्डिंग दिमाग में सेट करके याद रखना है। जम्मू कश्मीर में है मांडा, यहाँ दिखाई दे रहा है रोपड़ जो कि आपका कहाँ है, पंजाब में। हरियाणा में आपको मिलेगा बनावली, ठीक है। उसके बाद आपका कालीबंगा जो है घग्गर नदी के किनारे राजस्थान में मिलेगा, लोथल मिलेगा भोगवा नदी के किनारे, सुखकोरता, रंगपुर, ये जो है आपका कहाँ है, गुजरात में। ओके, देन आलमगीरपुर सिन्धु घाटी सभ्यता का जो है सबसे पूर्वी भाग है, ठीक। यहाँ आपका पाकिस्तान बलूचिस्तान वाले एरिया में सुत कैंडोर मिलेगा जो सबसे पश्चिमी राज्य है, पश्चिमी क्षेत्र है, पश्चिमी स्थल है, इस प्रकार से याद रख सकते हैं। दैमाबाद जो कि सबसे दक्षिणी क्षेत्र है सिन्धु घाटी सभ्यता का। तो इस प्रकार से इसे मैप ओरिएंटेड याद रखना है। मैप बार बार बोलता हूँ कि जो चीज़ें मैप ओरिएंटेड याद हो सकती हैं उन्हें बिल्कुल मैपिंग करके सारी चीज़ों को याद करिए। मैप अगर सही नहीं बनता है तो मैप बिल्कुल बनाइए अपने हिसाब से। मेरे को खुद नहीं बनता था तो मैं क्या करता था, अपने तरीके से कुछ भी प्रकार से जो है एक प्रकार से है भारत का नक्शा तैयार किया और उसमें जो है मैं सेट कर रहा हूँ। मैंने आपको बताया उत्तर प्रदेश, यहाँ मैंने बाहर कर मतलब इशारा करके लिख लिया इसमें आलमगीरपुर, ठीक है, इस प्रकार से। तो ऐसे इसका प्रैक्टिस करो तभी ये याद होगा अच्छी तरह से। और जब आप पेपर हॉल में बैठोगे तो सारी चीज़ें आपको याद होने लग जाएंगी अपने आप, याद आने लग जाएंगे अपने आप। ओके, चलो अब आगे बढ़ते हैं। तो इस प्रकार के तथ्य याद रखना है। 2000 से ज़्यादा साक्ष्य प्राप्त हुए हैं स्थल के आपका सिन्धु घाटी सभ्यता के, लेकिन जो मुख्य मुख्य परीक्षा दृष्टिकोण से जो बहुत महत्वपूर्ण है उन तथ्यों को यहाँ कराया जा रहा है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। ये ये रहा आपका मोहनजोदड़ो का, मैंने बताया पिछली कक्षा में कि ये आपका ग्रेट बात है जो कि मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है, ठीक है। राखल दास बनर्जी मोहनजोदड़ो को 1922 में खोजा था सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में, ठीक है। यहाँ जो है आपका क्या होता था, यहाँ जो है विशेष धार्मिक अगर कुछ प्रोग्राम हो रहा है तो उसमें जो है किसका उपयोग किया जाता था, विशेष ग्रेट बाथ का। बताया भी था ना कि आपका मोहनजोदड़ो मूवी में जो है इसके बारे में जो है उल्लेख किया गया है, दिखाया गया है, ठीक है। सिंधु माता को आपका विसर्जित करते हुए इस प्रकार से, ठीक है। और ये भी बोला था कि पिक्चर देखने मत भिड़ जाना, थोड़ा सा कटिंग वगैरह देख लो जिससे एक बार विजुअलाइजेशन दिमाग में रहे तो भूलना नहीं है, ठीक है। और यहाँ से क्या प्राप्त हुए साक्ष्य, ये रहा बियर्ड मैन, ठीक है। पशुपति शिव जी को ऐसे दिखाया मैं, ठीक है, जूम करके पिछले वीडियो में भी दिखाया था, ठीक है। कुबड़ वाला बैल है, गेंडा है, बाघ है, बाघ दिखाई दे रहा है यहाँ, हाथी दिखाई दे रहा है, ये पशुपति शिव जी की जो है प्रतिमा है, इस प्रकार से याद रखना है, ठीक है। डांसिंग गर्ल के बारे में बताया था मैंने, ये डांसिंग गर्ल जो है मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है, ये ग्रेट बात फिर से दिखाई दे दिया, ठीक है, इसके बारे में कहानी बताया था। तो इस प्रकार से इन तथ्यों को याद रखना है, ओके। देन यहाँ दिखाई दे रहा है आपको, ये है आपका लोथल वाला एरिया, मतलब गुजरात में भोगवा नदी के किनारे जो स्थित है लोथल, उसका साक्ष्य है। ये गोदीवाड़ा का क्षेत्र सीन है आपका, गोदीवाड़ा मतलब आपका गोदाम, जहाँ आपका स्टोरेज किया जाता था, ठीक है। कोल्ड स्टोर वगैरह सुने हो ना अभी वर्तमान स्थिति में कि बहुत सारा चीज़ जो है कालाबाजारी के तहत जो है क्या कर दिया जाता है, कोल्ड स्टोर मतलब स्टोर कर दिया जाता है, और जो समय आने में उसका ज़्यादा रेट करके बेचते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं था यहाँ, लेकिन गोदाम मिला है। अभी के दृष्टिकोण से तो समझ जाओगे कि कोल्ड स्टोरेज ऐसा ऐसा है करके, तो रिलेट करना है बस, ठीक है। प्रशासन से कोई किसी प्रकार से कोई मतलब अवहेलना नहीं है, लेकिन बस याद रखने के उद्देश्य से। यहाँ देखो, ये आपका भोगवा नदी दिखाई दे रहा है, चित्रकार ने बहुत अच्छा दृश्यम किया है, और ये जो है आपका लोथल जो कि एक औद्योगिक नगर रहा है, ओके। आगे बढ़ते हैं, ये ये दिखाई दे रहा है धौलावीरा का क्षेत्र। धौलावीरा के बारे में बताया है मैंने कि धौलावीरा की जो सड़कें हैं एक दूसरे को 90 डिग्री के कोण में जो है आपका विभक्त करती है। मुख्य द्वार जो है कभी भी मुख्य सड़क के सामने नहीं खुलता है, ठीक है। इसको कैसे समझ सकते हैं, अगर इस प्रकार से है आपका, ठीक, ये एक दूसरे को 90 डिग्री के कोण में काट रही है, ठीक है, स्केल नहीं है भाई तो इस प्रकार से समझ लेना है, ठीक है। यहाँ जो है बहुत सारे घर बने हुए हैं जिसके लिए अलग से रास्ता बना हुआ है, ऐसे याद रख सकते हैं, जो कि मुख्य द्वार, ये जो मुख्य रोड जो है आपका, ये मुख्य रोड है इनका, एक दूसरे को 90 डिग्री में काटते हैं। इसका जो है अगर किसी से तुलना किया जाए तो मैं बताया छत्तीसगढ़ वाले लोग नया रायपुर को देखो, प्री प्लांट सिटी, तो ये प्री प्लांट सिटी रहा है सिंधु घाटी सभ्यता का। आपका मध्य प्रदेश वाले लोग इंदौर से देखो, इंदौर भी प्री प्लांट सिटी के रूप में है। उसके बाद याद रख सकते हो चंडीगढ़, कहीं मत जाओ, आपका यूनियन टेरिटरी जो है वो भी प्री प्लांट रहा है। तो इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखना है वर्तमान के दृष्टिकोण से, और 2021 में यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में इसे शामिल किया गया। ठीक, आगे बढ़ते हैं। ये रहा आपका बनावली वाला जो क्षेत्र है वहां से प्राप्त हुआ है टेराकोटा का क्या आपका हल। इस प्रकार से याद रखना है। यहाँ देखिए हड़प्पा मतलब आपका जो जो स्थल है उनका जो है जानकारी दिया हुआ है कि कौन कौन से स्थल कहाँ हैं और मेन फैक्ट्स दिए हुए हैं यहाँ जिनको हमको याद रखना है, अनिवार्य है ये हमारे लिए। ओके, तो हड़प्पा सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में दयाराम साहनी द्वारा खोजा गया, रावी नदी के किनारे है दिख रहा है। मोहनजोदड़ो राखालदास बनर्जी सिंधु नदी, सिंधु नदी के किनारे। इस प्रकार के तथ्य याद रखना है। सबसे बड़ा नगर याद रखना है। ऐसे तुरंत दिमाग में एक बार अच्छी तरह से पहला वीडियो देख लोगे तो बाकी सारी चीजें याद आने लग जाएगी। लोथल जो है औद्योगिक नगर रहा है, रंगनाथ राव द्वारा खोजा गया है, भगवा नदी के किनारे में स्थित है, सिंधु घाटी सभ्यता का औद्योगिक नगर, पत्तन नगर भी इसे कहा जाता है, ठीक है, यानी बंदरगाह, पोर्ट इंग्लिश मीडियम वाले, ठीक। उसके बाद क्या है, धौलावीरा, धौलावीरा जो है विशिष्ट आपका निकासी व्यवस्था के लिए प्रसिद्ध, ठीक। आर एन बिष्ट और जगपति जोशी ने खोजा। बीबी लाल, बीबी लाल हस्तिनापुर से मैंने क्वेश्चन कराया था पाषाण काल में, याद रखना है। टेराकोटा का सबसे पहले खोज किसने किया था? बीबी लाल द्वारा किया गया था। और याद रखना है छात्रों, इसमें बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका रोपड़ जो है आपका ये स्वतः स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पहले प्राप्त किया गया स्थल, ओके, इस प्रकार से याद रखना है। चन्हूदड़ो जो है आपका गोपाल मजूमदार द्वारा खोजा गया है, सिंधु नदी के किनारे में है, यहाँ से घोड़े के अवशेष, घोड़े के समान अवशेष प्राप्त हुए हैं, ठीक, इस प्रकार याद रखना है। कालीबंगा याद रखना है, घग्गर नदी के किनारे राजस्थान में स्थित है। कौन खोजा है, मतलब कौन से जो है मतलब भूगोलवेत्ता ने इसकी खोज की, तो याद रखना है लाल घोष थापर बताया था मैंने, ठीक है, अमलनंदा घोष, बीबी लाल और आपका बीके थापर। इस सारी तथ्यों को हमें याद रखना है। बिल्कुल सारी चीजें फैक्ट्स हैं, वन लाइनर फैक्ट के रूप में एक बार रिवाइज करिए साथ में इसे, ताकि जब पेपर हॉल में बैठे तो आपका सारा चीज याद आए और यहीं बैठ के सारी चीजें याद करना है हमें। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। प्रश्न यहाँ से प्रारंभ होता है, तो प्रश्न सत्र कुछ इस प्रकार से है। सूची एक को सूची दो में सुमेलित कीजिए, ठीक है, ओके, देखते हैं क्या है। पहला है आपका जगह का नाम है और नदी का किनारा, कौन से नदी के किनारे है, ठीक है। तो हड़प्पा मैंने क्या बताया, रावी नदी के किनारे होगा, रावी नदी, ए का टू, ठीक है। और हमेशा ऑप्शन करना सिखाता हूँ, पहले एक बार मिलाने के बाद अगर कुछ याद आ जाता है तो ऑप्शन में चेक करिए, ठीक। तो ए का टू किसमें दिखाई दे रहा है, देखो बी ओनली एक व ए का टू दिखाई दे रहा है, तो यही इसका क्या होगा, आंसर हो गया, कंफर्म है। हड़प्पा जो है रावी नदी के किनारे में है। अब देखो मिला लो आपका हस्तिनापुर, हस्तिनापुर जो है गंगा नदी के किनारे, ठीक है, गंगा यमुना क्षेत्र का जो है आपका दोआब क्षेत्र में है, ठीक। तो इस प्रकार से नागार्जुन कोंडा, नागार्जुन कोंडा आंध्र प्रदेश में है, ये आपका पाषाणकालीन स्थल है, ठीक है। दोनों देखो सिमिलर कर दिया, पाषाण काल और आपका सिंधु घाटी सभ्यता दोनों के साक्ष्य जो है एक साथ मिक्स करके भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो याद रखना इस प्रकार से क्वेश्चन जो है हमें बनाना है। तो किसके नदी, कौन से नदी के किनारे है आपका, कृष्णा नदी के किनारे, ठीक। उसके बाद जो है पैठन गोदावरी नदी के किनारे। तो इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखना है। आगे बढ़ते आइए, अगला है, सूची एक को सूची दो में सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करिए। ओके, कोई बात नहीं, देख लेते हैं। हड़प्पा स्थल और स्थिति बता रहा है। ओके, मांडा कहाँ है? जम्मू एंड कश्मीर। तो ए का क्या हो जाएगा? थ्री। ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर ए का थ्री दिखाई दे रहा है, बिल्कुल दिखाई दे रहा है। देखो ऑप्शन से क्वेश्चंस बन जाते हैं, तो इसीलिए जो है पहले अगर आप किसी चीज़ में अगर परफेक्ट हो तो पहले उसे चेक कर लो, देन उसके बाद आपको आंसर दिखाई देगा। तो यहाँ देखिए दैमाबाद, दैमाबाद कहाँ है आपका? दैमाबाद जो है वो नीचे है महाराष्ट्र में, ठीक, तो ये हो गया। कालीबंगा राजस्थान में है, राखीगढ़ी कहाँ है? हरियाणा में है, ठीक, तो इस प्रकार से याद रखना, तो आंसर सी हो जाएगा इसका। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक तीन है हमारा, सिन्धु घाटी सभ्यता को खोज निकालने में जिन दो भारतीयों का नाम जुड़ा है वे हैं, याद रखिएगा आपका सर जॉन मार्शल, ईश्वरी प्रसाद, ऐसा तो नहीं है, राखलदास बनर्जी तथा दयाराम साहनी। ये देखो सीधा, मतलब सर जॉन मार्शल को भी बताया है, लेकिन अगर बोल रहा है सर्वप्रथम, है ना, सभ्यता को खोज निकालने में जिन दो भारतीयों का नाम है, भारती भी दी है भैया, ठीक है, भारती भी दी है, सॉरी, इस प्रकार याद रखना है। तो राखलदास बनर्जी और दयाराम साहनी, ठीक, सॉरी, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक चार है, हड़प्पन संस्कृति के संदर्भ में शैलकृत स्थापत्य के प्रमाण कहाँ से मिलते हैं? याद रखिएगा हड़प्पन संस्कृति के तहत अगर शैल चित्र कहाँ से प्राप्त होते हैं तो उसका आंसर होगा धौलावीरा, और अगर बोलेगा कि पाषाण काल शैल चित्र के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त होते हैं तो भीमबेटका। ये दोनों का जो है बिल्कुल याद रखिएगा प्रश्न बनाते समय, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका? धौलावीरा आंसर। आगे बढ़ते हैं, ये धौलावीरा कहाँ है? गुजरात में है, ठीक है, बताया हूं धौलावीरा वाले के बारे में। वस्त्रों के लिए कपास की खेती का आरंभ सबसे पहले किया गया मिस्र में, मेसोपोटामिया में, मध्य अमेरिका में या भारत में? याद रखिएगा कपास का खेती सबसे पहले भारत में किया गया, और मॉडर्न history जब हम पढ़ेंगे तो इसी के बीच में विवाद मिलेगा। यहाँ से जो है वो निर्यात करते थे और आपका विदेशी कपड़ों का निर्माण करते थे और यहीं लाके बेचते थे। और सिंधु घाटी सभ्यता के महत्व के समय में मैंने बताया था कि कुछ विशेष अंग्रेज साहित्यकार जो है वो ये कहते थे कि आपका भारत में अंग्रेज आए हैं तब वो जो है सिविलाइज्ड होगा, है ना। तो मैंने एक पर्सनालिटी के बारे में भी बताया कि the great older man of India Dada Bhai Naoroji ने एक बुक लिखी the poverty rule in un British rule in India. उसमें बताया कि भारतीय अर्थव्यवस्था को गिरते हुए और आपका ब्रिटेन की या आपका अंग्रेजों की अर्थव्यवस्था को बढ़ते हुए। तो कपास की खेती से यहाँ मैंने थोड़ा रिलेट किया, याद रखिएगा भारत में सबसे पहले कपास की खेती प्रारंभ हुई, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक छह है, किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त नहीं हुए? ओके, ठीक है, यहाँ इसको बहुत ध्यान देना जरूरी है। अवशेष, अवशेष और आपका अंकन, ये दो प्रश्न पूछते हैं, इसमें एकदम प्रेफरेंस लेके क्वेश्चंस को सबसे पहले पढ़ना है, देन उसके बाद आंसर देना है, ठीक है। तो चलो आप बता देता हूं मैं।
कि याद रखिएगा कि आपका शेर के अवशेष प्राप्त नहीं होते हैं। गाय के अवशेष प्राप्त हुए हैं, हाथी के अवशेष प्राप्त हुए हैं, घोड़े के अवशेष प्राप्त हुए हैं, लेकिन शेर के अवशेष नहीं। लेकिन याद रखिएगा शेर के अंकन भी नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार से याद बाघ का अंकन है, मैंने बताया पशुपति शिव के बाजू में, ठीक। तो शेर के अवशेष प्राप्त नहीं होते। आगे बढ़ते हैं, इस प्रकार के प्रश्न और देखने को मिलेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता नील नदी के तट पर स्थित है? याद रखिएगा रोमन, यूनानी, सिंधु घाटी सभ्यता, मिस्र की सभ्यता मैंने स्टार्टिंग में बताया आपको, ठीक है। यहाँ जो आपका इसकी समकालीन सभ्यता रही है, सॉरी, ये रहा हमारा नक्शा, ये रहा मेसोपोटामिया की सभ्यता और ये मिस्र की सभ्यता जिसे नील की नील नदी की सभ्यता भी कहा जाता है। तो आइए प्रश्न की ओर वापस बढ़ते हैं। कहाँ गए महोदय? ठीक, ये रहा, ठीक है। तो इस प्रकार है। अगला बढ़ते हैं आगे। प्रश्न क्रमांक आठ, लेखन कला की उचित प्रणाली के विकास विकसित करने वाली सर्वप्रथम प्राचीन सभ्यता। याद रखिएगा सुमेरियन सभ्यता जो है लेखन, जो आपका लेखन प्रणाली का उचित व्यवस्था से मतलब लिखने की जो आपकी परंपरा प्रचलन चला वो सुमेरियन सभ्यता में चला। इस प्रकार से याद रखना है सबसे पहले, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक नौ है, निम्नलिखित में से किस पशु का अंकन हड़प्पा संस्कृति की मुहरों पर नहीं मिलता? मैंने घोड़े के अवशेष बताए अभी, देखो इसमें से आपको फंसना नहीं। बैल मिलता है, कुबड़ वाला बैल, हाथी, हाथी मिलता है, ठीक है, हाथी के साक्ष्य, भेड़ के जो साक्ष्य मिलते हैं, अंकन मिलता है। घोड़े का अंकन नहीं मिलता है, लेकिन घोड़े से परिचित थे, ठीक है, लेकिन उसका निर्यात आया होता था। इस प्रकार से याद रखना है, घोड़े के समान अवशेष प्राप्त हुए हैं, ठीक है, परिचित थे कुछ ना कुछ प्रकार से, लेकिन ये संभवतः है, आकलित किया गया है कि घोड़े के समान जो है उसका हड्डी के अवशेष प्राप्त हुए हैं। इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक दस है, निम्नलिखित में से कौन से स्थल में तीन नगरों के अवशेष प्राप्त हुए हैं? धौलावीरा, धौलावीरा में तीन नगरों के नगर बताएं, नगर नियोजन, इसके बारे में अगर कोई सा अगर बेहतरीन अगर साक्ष्य प्राप्त होता है भारत में तो आपका धौलावीरा, ओके। और अगर बोलेगा भारत में सबसे बड़ा सिंधु घाटी सभ्यता स्थल तो राखी घड़ी लेना है। सेकंड नंबर में धौलावीरा है, तो <coughs> कंफ्यूज नहीं होना है कि तीन नगर मिल रहे तो सबसे बड़ा होगा, ऐसा नहीं जाना है। तो तीन नगर के अगर साक्ष्य प्राप्त होते हैं तो कहाँ से? धौलावीरा से, ओके। देन आगे बढ़ते हैं, आइए अगला है, हड़प्पा संस्कृति के निम्नलिखित स्थलों में कौन सिंध में अवस्थित है? ओके ठीक है, हड़प्पा, हड़प्प लिखा है, ये हड़प्पा होगा, ठीक है। तो हड़प्पा सिंध में नहीं है, ये पंजाब में है, ठीक। मोहनजोदड़ो ये सिंध में है, ठीक है। उसके बाद आपका चन्हूदड़ो ये भी जो है आपका सिंध में है। ये दोनों दो और तीन आंसर होगा इसका, है ना, दो और तीन इसका आंसर होगा। चन्हूदड़ो ऑप्शन भी चेक करना है। उसके बाद सुरकोटदा जो है ये गुजरात में है और ये जो है आपका पंजाब पाकिस्तान में स्थित है। इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला है हमारा चन्हुदड़ो के उत्खनन का निर्देशन किया था। याद रखिएगा चन्हुदड़ो जो है एक औद्योगिक नगर रहा है सिंधु घाटी सभ्यता का, जिसकी खोज जो है गोपाल मजुमदार द्वारा की गई है, लेकिन 1931 में उनकी मृत्यु हो गई थी। और मृत्यु तो हो गई थी लेकिन उसका निर्देशन किसने किया, तो जे एच मैके ने जो है आपका इसका निर्देशन किया। इस प्रकार के तथ्य याद रखना है। मैं बार बार बोल रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट कंसंट्रेशन के साथ इसमें इस, इस सेशन को देखो, सारी चीज़ें याद हो जाएगी। एक बार बीस पच्चीस मिनट का वीडियो है, अगर इसको जो है फास्ट करके भी देखते हो तो सारा चीज़ जो है रिवाइज होता जाएगा। ओके, और एक पूरा का पूरा पोर्शन कवर हो जाएगा इससे। तो Smart study करिए, बार बार बोलता हूँ। आगे बढ़ते हैं, आइए। अगला है मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे। ओके, सीधा सीधा सर जॉन मार्शल लिखाया होगा, ठीक है, ये रहा आपका, ठीक है, सर सर जॉन मार्शल क्या थे इसके, आपका प्रभारी थे। अगला है निम्नलिखित में से किस हड़प्पन कालीन स्थल से हल का टेराकोटा प्राप्त हुआ है? पहले बताया आपको, दिखाया हल का टेराकोटा बना बनावली से प्राप्त हुआ है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, आइए। अगला है हमारा सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? ओके, हड़प्पा पाकिस्तान में है, मोहनजोदड़ो पाकिस्तान में है, लोथल जो कि एक पोर्ट है और औद्योगिक नगर है, मतलब आपका बंदरगाह है, कहाँ स्थित है? भारत में स्थित है, तो इसका आंसर ये होगा। ठीक है, अब यहाँ दिखाई दे रहा है प्रश्न क्रमांक पंद्रह, सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन नगर था। पत्तन नगर था कौन सा, आपको अभी बताया, पत्तन नगर पोर्ट या आपका बंदरगाह लोथल था। तो इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखने हैं। मैं बार बार बोलता हूं, हंड्रेड परसेंट कंसंट्रेशन के साथ सारी चीज़ें याद रख लीजिए, ये परीक्षा उपयोगी सारे तथ्य हैं। ठीक है, और साथ में क्वेश्चंस भी अच्छी तरह से याद करते जाइए, किस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है और कैसे पूछा जा सकता है इन सब सारी तथ्यों को। ओके, तो इसी के साथ लास्ट क्वेश्चन का जो आंसर है वो कुछ इस प्रकार से है। सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। क्या है इसमें? यह प्रमुखतः लौकिक सभ्यता थी तथा इसमें धात्विक तत्व यद्यपि उपस्थित था, वर्चस्वशाली नहीं था। ओके, वर्चस्वशाली नहीं था, ठीक, ये सही है। ठीक है, उसके बाद है उस कथन में भारत के में कपास के वस्त्र बनाए जाते थे, बिल्कुल सही है, दोनों सही है, तो एक और दो दोनों सही है, इसका आंसर हो जाएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं। ये रहा आपका हड़प्पा संस्कृति के निम्नलिखित स्थलों में कौन सिंध में अवस्थित है, इस प्रकार का प्रश्न मैंने कराया है, तो बिना किसी संकोच, बिना किसी आपका लेक करते हुए, छोड़ते हुए इसका आंसर दीजिए। ये कुछ हिंदी हिंदी मीडियम वाले लोग के लिए है और इंग्लिश मीडियम वालों के लिए भी होगा। ये रहा, आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। तो इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा छात्रों, जय हिंद, जय भारत।